Hello students, I am Manoj sir from Learning Point. तो आज direct and indirect speech में हम लोग एक्सक्लामेटरी सेंटेंस के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले बेटा आपको ये जानना होगा कि एक्सक्लामेटरी सेंटेंस की पहचान क्या होती है। एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में खुशी का भाव व्यक्त होता है, दुख का भाव व्यक्त होता है, आश्चर्य का भाव प्रकट होता है। तो इस तरह के जो सेंसेस होते हैं ये एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस में होते हैं। हर्ष, खुशी, गम, दुख, पछतावा, आश्चर्य, इस तरह के जितने भी भाव व्यक्त होते हैं इसे हम एक्सक्लामेटरी सेंटेंस कहते हैं। तो देखिए एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में हमें ये बात समझना होगा, दो तरह के एक्सक्लामेटरी सेंटेंस भी होते हैं। कुछ एक्सक्लामेटरी सेंटेंस हाउ या व्हाट अ से शुरू होते हैं। कुछ एक्सक्लामेटरी सेंटेंस जैसे हम बोलते हैं ना, how dangerous the snake is, wow कितना खतरनाक सांप है। तो कुछ एक्सक्लामेटरी सेंटेंस व्हाट अ या हाउ से शुरू होते हैं, लेकिन कुछ एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में आपको एक्सक्लामेटरी वर्ड मिलता है, जैसे hurray, alas, good heavens, bravo. तो इन्हीं सब चीज़ों को समझना है। तो आज हम लोग सिर्फ पढ़ेंगे कि हुर्रे का जो प्रयोग होता है डायरेक्ट स्पीच में, उसको इनडायरेक्ट में हम कैसे चेंज करते हैं। बहुत इजीली तरीका से मैं बताऊंगा, बहुत सिंपल तरीका से मैं बताऊंगा, बस आप इसको ध्यान देंगे, ठीक है। तो देखिए आज हम लोग पढ़ेंगे जो एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में जो शब्द होते हैं, शब्द पर आपको ध्यान देना होगा। मैं तो ये कहूँगा बेटा आपके पास कॉपी है तो आप इसका नोट्स भी बना लिया करो। जैसे हुर्रे शब्द है, तो हुर्रे शब्द यदि डायरेक्ट स्पीच में है, जब इसको इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो हुर्रे के स्थान पर हम क्या रखते हैं, अल्लास के स्थान पर हम इनडायरेक्ट में क्या रखते हैं, ब्रेवो के स्थान पर इनडायरेक्ट में हम क्या रखते हैं, या गुड हेवेंस के स्थान पर हम इनडायरेक्ट में क्या रखते हैं। तो चलिए इसी शुभकामना के साथ हम लोग शुरू करते हैं। और आपको ये चीज़ समझना है, जैसे देखिए अभी पहला सेंटेंस है, he said hurray my old friend has come. अब यहाँ हुर्रे शब्द आया है, तो जब इसको हम इनडायरेक्ट में करेंगे तो जो हुर्रे शब्द है ये खुशी का भाव व्यक्त करता है, खुशी इजहार करता है। इस चीज़ को आपको समझना होगा। जहाँ हुर्रे शब्द है वहाँ आप समझ लेना कि ये खुशी का इजहार करता है, यानी खुशी का भाव व्यक्त करता है। जहाँ पर अल्लास है वहाँ दुख का भाव व्यक्त होता है। जहाँ पर ब्रेवो है वहाँ शाबाशी यानी किसी की प्रशंसा आप कर रहे हो, वहाँ पर ब्रेवो का भाव ये व्यक्त होता है। जैसे गुड हेवेंस है, गुड हेवेंस से आश्चर्य का भाव प्रकट होता है। इसको हम रिग्रेट में भी बदल देते हैं।
तो देखिए इसमें समझना आपको यही है, जैसे यहाँ दिया है कि ही सेड, उसने कहा, हुर्रे, खुशी इजहार कर रहा है, my old friend has come, मेरा पुराना मित्र आया है। तो इसमें खुशी का भाव व्यक्त करना है। तो देखिए अब आप इसको बेटा बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पर हुर्रे शब्द है ना, तो जब हुर्रे शब्द रहेगा तो सेड के स्थान पर जब आप इनडायरेक्ट बनाओगे और हुर्रे शब्द रहेगा तो सेड रिपोर्टिंग वर्ब सेड के स्थान पर एक्सक्लेम्ड विद जॉय का प्रयोग करेंगे। क्लियर? देखिए जैसे मैं इसको बना रहा हूं, ही, अब सेड है, हुर्रे शब्द है, जब हुर्रे है पहले हमको इसको देखना है कि हुर्रे शब्द है, तो अब सेड के स्थान पर हुर्रे के लिए क्या लिखेंगे, एक्सक्लेम्ड विद जॉय। देखिए हुर्रे शब्द था तो हमने सेड के स्थान पर क्या किया, एक्सक्लेम्ड विद जॉय। जॉय मतलब क्या होता है, प्रसन्न। आप यहाँ जॉय के स्थान पर डिलाइट भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, जॉय भी लिख सकते हैं, डिलाइट भी लिख सकते हैं, एज you wish, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब देखिए इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर दैट का प्रयोग कर देंगे। अब दैट के बाद माई ओल्ड फ्रेंड है तो my first person possessive case है, आप ही के अनुसार चेंज करेंगे तो ही का पोजेसिव केस his होता है, his old friend. अब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो हैज का पास्ट हैड हो जाएगा, हैड कम बन गया। अब दूसरा एग्जाम्पल देखिए, सेम इसी तरह से है। The boys said hurray we have won the match. लड़कों ने कहा, अपना खुशी इजहार कर रहा है हुर्रे शब्द से कि मैच हम जीत चुके हैं। तो इसमें वाकई खुशी की बात है। तो देखिए the boys, अब सेड के स्थान पर हुर्रे शब्द है तो सेड के स्थान पर करेंगे एक्सक्लेम्ड विद जॉय। अब इन्वर्टेड कमाज के स्थान पर दैट कर देंगे। अब देखिए वी जो है प्लूरल फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है, प्लूरल है, और फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन को हम the boys के हिसाब से बदलेंगे तो दो बॉयज जो है थर्ड पर्सन है और प्लूरल भी है। तो यहाँ कौन सा हम प्रोनाउन रखेंगे यू वी के स्थान पर कि थर्ड पर्सन भी हो और प्लूरल भी हो, तो दे हो जाएगा। यहाँ कर देंगे they. They reporting verb past में है तो हैव के स्थान पर हैड हो जाएगा। They had won the match, that's all. बस इसी तरीका से। अब देखिए सेंटेंस में अल्लास है, अल्लास दुख का भाव व्यक्त करता है। जब Direct Speech में अल्लास शब्द रहे तो Indirect करते समय रिपोर्टिंग वर्ब सेड के स्थान पर हम एक्सक्लेम्ड विद सॉरो कर सकते हैं या ग्रीफ भी कर सकते हैं। सॉरो या ग्रीफ मीनिंग दोनों का एक ही होता है। तो देखिए he said alas I am ruined, इसको बनाएंगे ही एक्सक्लेम्ड विद सॉरो। जब अल्लास रहेगा तो एक्सक्लेम्ड विद सॉरो भी लिख सकते हैं या एक्सक्लेम्ड विद ग्रीफ भी लिख सकते हैं। अब देखिए इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर कंजंक्शन that का प्रयोग करेंगे। दैट के बाद देखिए I first person nominative case है, फर्स्ट पर्सन को हम रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज करते हैं, जैसा कि आपको पिछले वीडियो में बताया गया है। तो आई नॉमिनेटिव केस है और ही के अनुसार चेंज करेंगे तो ही हो जाएगा। ही रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो ही के साथ पास्ट में वाज हो जाएगा, ही वाज रून्ड हो जाएगा, बन गया। अगला एग्जाम्पल देखिए, he said alas my dog is dead, तो बनाएंगे ही एक्सक्लेम्ड विद सॉरो। अब इन दैट लगाएंगे इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर दैट। दैट के बाद देखिए my dog, यानी my first person possessive case है, तो इस माई को ही के अनुसार बदलेंगे तो ही का पोजेसिव his हो जाएगा, his dog, his dog हो गया, my dog के स्थान पर his dog. अब देखिए रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो इज का पास्ट वाज हो जाएगा, his dog was dead बन गया। तो आपने अभी हुर्रे और अल्लास शब्द का आपने Indirect देखा। अब अगला देखिए है ब्रेवो। ब्रेवो का प्रयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ हमें किसी को शाबाशी देना हो, किसी की प्रशंसा करनी हो। तो देखिए जब आपके Direct Speech में ब्रेवो शब्द रहे तो रिपोर्टिंग वर्ब सेड के स्थान पर एप्लॉडेड का प्रयोग करना चाहिए या प्रेज का भी प्रयोग कर सकते हैं। Praise, P R A I S E, उस प्रेज की मैं बात कर रहा हूं जिसका मीनिंग होता है प्रशंसा करना। ओके, तो देखिए he said to us bravo you have done well. बेटा इसको बहुत ध्यान से समझना, देखो मैं आपको वन बाय वन स्टेप समझाते चल रहा हूं। He said to us, bravo है तो ये तो क्लियर हो गया कि जब ब्रेवो है यहाँ पर तो सेड के स्थान पर एप्लॉडेड का प्रयोग करेंगे। ही applauded, he applauded. Applauded क्यों हुआ सेड के स्थान पर? क्योंकि यहाँ ब्रेवो शब्द है, यहाँ प्रेज्ड भी कर सकते हैं। तो ही एप्लॉडेड, अब ऑब्जेक्ट क्या है? अस। ही एप्लॉडेड अस। अब एक चीज बेटा आप जरूर याद करना, जब ऑब्जेक्ट होता है तो दैट से पहले हमें सेइंग, सेइंग शब्द अपने से लगाना होता है, तब इसका कंप्लीट सेंस आएगा। तो ही एप्लॉडेड अस सेइंग, सेइंग ये हमको लिखना ही लिखना है। अब इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर कर देंगे दैट। क्लियर? अब देखिए जो यू है सेकेंड पर्सन का प्रोनाउन है, इसको हम, हम रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं। तो यहाँ यू है और यहाँ अस है। यू यहाँ नॉमिनेटिव केस है और अस के हिसाब से बदलना है, तो अस का नॉमिनेटिव क्या होता है? वी होता है। यहाँ पर हो जाएगा वी। अब देखिए रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो हैव का पास्ट हैड हो जाएगा। We had done well, we had done well. बस यही इसका तरीका है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, देखिए दिया है the captain said to the players bravo well done. बनाएंगे the captain applauded the players, the players, ये मैंने लिख दिया। सेड, देखिए सेड यहाँ है, ब्रेवो यहाँ है। ब्रेवो के वजह से हमने सेड के स्थान पर अप्लॉडेड किया, फिर हमने ऑब्जेक्ट द प्लेयर्स को लिखा। इसके बाद हम अपने से यहाँ लिखेंगे सेइंग, सेइंग। अब इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर लिखेंगे दैट, दैट। अब वेल डन बचा, इसको हम लिख देंगे यहाँ वेल डन, बन गया। अगला देखिए सेंटेंस में गुड हेवेंस का प्रयोग किया गया है। जब डायरेक्ट स्पीच में गुड हेवेंस का प्रयोग होता है तो इनडायरेक्ट बनाते समय आप रिपोर्टिंग वर्ब सेड के स्थान पर एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज का प्रयोग कर सकते हैं या एक्सक्लेम्ड विद रिग्रेट का प्रयोग कर सकते हैं। अब उस आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सरप्राइज का प्रयोग करना चाहते हैं कि रिग्रेट का प्रयोग करना चाहते हैं। आइए देखिए इसको भी हम चेंज कर रहे हैं। जैसे यहाँ दिया है गुड हेवेंस, तो गुड हेवेंस है तो सेड के स्थान पर एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज या रिग्रेट, जैसे ही एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज। अब इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर क्या करेंगे, दैट, दैट कंजंक्शन का प्रयोग करेंगे। फिर द हाउस, अब देखिए यहाँ हैज है लेकिन आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो हैज का पास्ट हैड हो जाएगा, हैड कॉट, कॉट फायर बन गया। तो इस तरह से आपको बेटा बनाना है, ये पर्याप्त है इतना आपको समझने के लिए, और भी ज़्यादा से ज़्यादा एक्सरसाइज करते रहें आपका, बस जो आपका मेन कॉन्सेप्ट क्लियर करना था इतना ही में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। अब देखिए एक लास्ट एग्जाम्पल और है, she said good heavens I have dropped my key somewhere. तो फिर आप जब गुड हेवेंस देख लिए तो सेड के स्थान पर क्या करेंगे, एक्सक्लेम्ड विद रिग्रेट या एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज, जो आपका इच्छा करे आप यहाँ लगा सकते हैं। देखिए सी एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज, फिर इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर दैट। अब देखिए आई आ गया, फर्स्ट पर्सन है, नॉमिनेटिव केस है, इसको सी के अनुसार बदलेंगे तो यहाँ हो जाएगा सी। हैव है यानी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो हैव को हम पास्ट में बदल देंगे यानी हो जाएगा had. She had dropped, dropped my है, my first person possessive case है, फर्स्ट पर्सन को हम सब्जेक्ट के रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं, तो यहाँ माई है और सी के अनुसार बदलेंगे तो सी का पोजेसिव केस हर होता है, यहाँ हो जाएगा हर। ड्रॉप्ड हर की समवेयर, समवेयर, दैट्स ऑल।
तो इस तरह से बेटा आपको एक्सक्लामेटरी सेंटेंस को हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट करते हैं। तो आज मैंने जो बताया है आपको, मैंने हुर्रे, अल्लास, गुड हेवेंस, ब्रेवो, ये चार जो शब्द होते हैं एक्सक्लामेटरी वर्ड, इनको मैंने चेंज करने का तरीका बताया है। कल मैं आपको नए वीडियो जो मैं डालूंगा उसमें जो एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में हाउ या व्हाट अ का प्रयोग होता है उसको हम इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करते हैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। आप इस वीडियो को आराम से देखना, सही ढंग से देखिए, कॉन्सेंट्रेट होकर देखिए। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। और मैं, आप जब वीडियो देखते हैं आपको कुछ और भी लगता है, अपना सुझाव भी देना चाहते हो आप, तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। मैं क्विक आपके कमेंट को एक्शन में लूँगा और आपके विचार के अनुसार उस तरह का चीज़ें मैं और आपके साथ आने का प्रयास करूँगा। तो ठीक है बेटा, आपको यदि वीडियो पसंद आता है तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें लोगों के पास, और हम फिर कल नए वीडियो के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक जय हिंद।